हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूँगी ना ही मटन करी, ना ही मटन का सालन, ना ही मटन का कोरमा। आज मैं आपको मटन से एकदम नई और डिफरेंट रेसिपी शेयर करूँगी जिसे बच्चे बड़े हर कोई पसंद करेगा। तो एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हमने वन के जी मटन लिया है। मटन को देखिए इस तरीके के छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना और वॉश कर लेना है। तो देखिए इसी तरीके के छोटे छोटे टुकड़े हमने कट करके वॉश कर लिया है। अब इसमें हम सारे इंग्रेडिएंट्स मिलाएँगे। जैसे कि सबसे पहले हमने टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का मोटा मोटा कूटा हुआ पेस्ट लेंगे, या आप मिक्सी में कूटा हुआ भी ले सकते हैं, लेकिन हम छन्नी बत्ते में हर हमेशा कूटते हैं, उससे एक अलग ही फ्लेवर और टेस्ट आता है। इसमें डालेंगे हम chaat masala half teaspoon, one table spoon जो है तो लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। चाट मसाला पाउडर हमने पहले ही डाल दिया था, उसकी छोटी सी क्लिप है जो हमसे मिस हो चुकी थी, पर डालना है हमें। वन टेबल स्पून जो है तो गरम मसाला पाउडर डालेंगे। अब इसमें एक लेमन का जूस डालेंगे। तो आप लेमन का जूस निकाल के छान लें और फिर डालें तो इसके निकालने नहीं पड़ेगा। अब इसके अंदर जितने जे निकले लेमन हम निकालेंगे, क्योंकि हम जब खाएँगे तो मुँह में आते तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो इस बात आप ज़रूर से ख्याल दीजिएगा। अब इसमें एकदम स्ट्रीट फूड वाला टेक्सचर लाने के लिए थोड़ा सा रेड फूड कलर डालेंगे। अब सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसमें टेबल देसी लेंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से जाए बहुत अच्छा जो है तो ये लगे खाने में। देखिए इस तरह के इसके पीसेस आएँगे, इसे मैरिनेट होने के लिए रख दें एक से दो घंटे, ताकि और भी ज़्यादा टेस्टी इसमें जो है तो हमारा मटन लगे। अब इसमें एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे जिससे मटन में जो है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आने वाला है। तो अब ये मटन हमने इसमें कुकर में डाल दिया, तो पहले मैरिनेट किया है हमने। मैरिनेट करने के बाद में कुकर में डालेंगे। इसमें डालेंगे हम आधा गिलास वाटर।
अब इसमें एक सीक्रेट मसाला डालेंगे, जिससे मटन का स्वाद सौ गुना बढ़ जाए। तो इसमें डालेंगे हम तंदूरी मसाला टू टेबल स्पून तंदूरी मसाला जिसे हम चिकन को सेकते हैं ना, यानी रोस्ट करते हैं ना, उससे तंदूरी मसाला कहते हैं। और जो चिकन फ्राई होता है, उसमें कॉर्नफ्लावर होता है तो वो वाला हमें मसाला नहीं डालना। जो सेकते हैं हम, यानी चिकन तंदूरी बनाते हैं, वो वाला मसाला हमें डालना। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अगर आपके पास तंदूरी मसाला ना हो तो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन चिकन फ्राई मसाला मत डालिएगा। इसे बॉईल होने के लिए गैस पर रख देंगे। जब तक ये बॉईल होता है तब तक हम इसकी मज़ेदार सी चटनी बनाएँगे। उसके लिए जो है तो हम एक मिक्सी का जार लेंगे, इसमें थोड़ा सा पुदीने का पत्ता लेंगे, एकदम फ्रेश वाला। धनिया पत्ता लेंगे छोटी कटोरी भरकर। इसमें तीन हरी मिर्च लेंगे तो हरी मिर्च आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। थोड़ा सा नमक डालेंगे। थोड़ा सा सिट्रिक एसिड डालेंगे, एक पिंच, जिसे नींबू सत कहते हैं। ये ना हो तो एक से दो लेमन का जूस भी इसमें डाल सकते हो। टू टीस्पून भर के यानी वन टेबल स्पून भर कर चीनी डालेंगे ताकि खट्टा मीठा स्वाद आ जाए। अब इसकी थिकनेस के लिए एकदम थोड़ा सा ये थिक हो जाए उसके लिए इसमें हम two table spoon peanut use करेंगे ताकि थिक हो जाए। अगर हम इसी तरीके से पीस लेंगे तो इसमें थिकनेस नहीं रहेंगी। आप लेमन ना हो, सिट्रिक एसिड ना हो तो दही भी यूज़ कर सकते हो। इसमें चार से पाँच कलियाँ लहसुन की डालेंगे जिसका हमने छिलका नहीं उतारा, छिलके समेत ही यूज़ करना है। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, चटनी जितनी आपको पतली चाहिए उस हिसाब से इसमें पानी डालें और मिक्सी में अच्छी तरीके से एकदम फाइन पेस्ट बना ले इसका। तो लीजिए हमारी बहुत ही चटाकेदार सी मटन के लिए चटनी भी रेडी है। इसकी थिकनेस भी देख लीजिए किस तरह की हमने थिकनेस बनाई हुई है, इतनी थिकनेस हमने रखी है। अब देखिए यहाँ पर मटन भी अच्छी तरीके से गल चुका है।
लगभग इसे पंद्रह से बीस मिनट हमने गलाया है। अब हम एक पैन लेंगे और डायरेक्ट पैन में जो है तो मटन डाल देंगे। अब इसमें फोर टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। यहाँ पर एक मैं ज़रूरी बात बता दूँ, जब भी ये मटन बनाना हो तो नॉनस्टिक की कढ़ाई ल ये मसाला चिपके ना। जो भी मसाला है पूरा मटन की उसी ही चिपकेगा। तो देखिए, इसे फ्राई करते हुए दस मिनट हो चुके थे और दस मिनट में ये पैन को बिल्कुल भी नहीं चिपका था। टोटल जो मसाला है इन बोटियों को चिपका चिपका है तो इससे हमारा मटन में बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। तो इस बात का ज़रूर ख्याल रखिए। तो अब हमारा जो है तो मटन रेडी है, सर्विंग डिश लेंगे, उसमें चटनी रखेंगे और थोड़े से प्याज के लच्छे, लेमन के स्लाइस, पुदीने के पत्ते इससे इंजॉय करेंगे। तो लीजिए हमारा ज़बरदस्त सा मटन रेडी है। एक बार मेरे तरीके से आप ये जूसी मटन, चटपटा मटन ज़रूर बनाकर देखेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी रिक्वेस्ट है ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।